हेलो फ्रेंड्स वीनम आफीसियल में आपका स्वागत है आज हम कठल का ऐसा अचार बनाएंगे इसे दो से तीन साल तक आप रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होगा एक बार ये अचार बना लेंगे तो आप अगर सबजी नहीं भी बनाया है तो इस अचार के साथ अपने पूरे खाने को एंजोय करें चलिए हम बनाना शुरू करते हैं वैसे तो मार्केट में ही छोटे-छोटे कठल कठे हुए मिल जाते हैं तो हम आधा किलो के करीब कठे हुए कठली मगा लिये थे और इसमें एक चमच के करीब हल्दी और एक चमच नमक मिक्स कर लेंगे अच्छे से पूरे की इसमें अच्छे से कोट हो जाए कठल के उपर से हल्दी और नमक का कोट होने के बाद इसको हम स्टीम करेंगे पांच से दस मिनट तक स्टीम करने पर हमारे कठल साफ्ट हो जाएंगे हलके हलके पूरे नहीं हमें कुप करने हैं हमें 70 से 80 परसेंट तक ही कुप करना है कठल को उसके पीस वैसे ही रहें इसको फिर हलकी सी अगर धूप हो तो दिखा ले नहीं तो फिर पंखे के हवा में ही इसको हलका सा ड्राइ कर लें क्यूंकि हमें इसमें पानी में डालके इसको नहीं बॉयल किया है इस लिए अचार बहुत ही लंबे टाइम तक चलता है अगर धूप हो तो एक घंटे के लिए आप इसको देज धूप में रख दें इससे अचार और भी लंग टाइम तक आप ट्रेजर्व कर पाएंगे बिना किसी केमिकल बिना किसी प्रेजर्वेटिव के द्वारा ही बिल्कुल सेल्फ लाइप इसकी नमक और तेल से ही लंग हो जाएगी अब हम मसाला तैयार कर लेते हैं दो चम्मज धनिया दो चम्मज सौफ एक चम्मज जीरा और अर्थ से बस लाल मिर्च हम ले लिए हैं वैसे तो आप पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं पर जब हम खड़े मिर्च को हलका सा रोष्ट करके पाउडर बना के डालते हैं अचार मसाले को धीमी फ्लेम पे हलका सा जब चटकना शुरू हो जाया तक तक भून लेंगे मसाले को बहुत जलाना नहीं है फिर इसको ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे सारे मसाले को अभी तो हम ये मसाले भूने हैं धन्या जीरा और सौफ और मिर्च थोड़े से हम ऐसे मसाली ये हलका सा गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी करके कडाही गरम हो जाएगा तो गैस बंद कर देंगे गरम कडाही में ही इसको चला लेंगे कि इसका मौश्यर खतम हो जाए उसके लि इन मसालों को हम हलका रोष्ट कर लेंगे तो धन्या जीरा और सौफ जो था उसको हम पाउडर बना लेंगे फिर थोड़ा सा इसको दरदरा पीस लेंगे इन मसालों को जो बाद में हलका रोष्ट की हैं अजवाइन मंग्रेल और मस्टर सीट को इसको हमें हलका पीसना है और जो पहले हम भून लिये थे उन मसालों को अच्छे से पाइन पाउडर बना लेना है वैसे तो अचार में थोड़े मोटे ही मसाले अच्छे लगते हैं इसलिए हम बहुत ही पाइन नहीं बनाए है अब इसके लिए हम एक कड़ाही में आदा लीटर के करीब तेल डालेंगे आप तेल कम ज़्यादा कर सकते हैं तेल अच्छे से रहता है तो अचार हमारा बहुत लाइफ तक सेफ रहता है खराब नहीं होता है तेल गरम कर लिए है कि इसकी नमी या फिर इसमें कुछ भी पानी का आंस हो तेल को गरम करने के बाद हम गैस को आफ कर दिये हैं इसमें हम पहले एक चम्मच हींग डालेंगे एक चम्मच हल्दी डालेंगे गैस को हम आफ़ कर लिये हैं इससे कि हमारे मसाले जल ना जाए दो चमच हम कास्मेरी लाल मिर्च डालें इससे अचार का कलर बहुत अच्छा आता है फिर इसमें हम सारे पाइन जो पाउडर बना के रखेते उसको डाल दिये है सब मसालों का फ्लेवर तेल में आ जाता है तो इससे हमारे आचार की खुश्बू बहुत ही अच्छी हो जाती है और ये भी सारे मसाले हम डाल दिये हम दो बार मसाले भूने थे दोनों मसाले को अट कर लिये हैं तेल में उसके बाद हमारा कठल ड्राई हो गया था इसको भी इसी में डाल के अट कर लेंगे कड़ा ही हमारी करम है तो सारे मसालों की नमी और उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छे से खुल के आया है बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही है चार से अब ये 5-6 आम को हम ग्रेट करके रख लिये थे एक कटोरी के करीब हमारे पास ही कद्दुकस किया हुआ आम था तो इसको भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे वैसे तो बहुत लोग इसमें उपर से आमचुर पाउडर या खटाई डालते हैं तो उससे भी ज़्यादा टेस्टी लक्षे से बनके अचार तयार होता है क्योंकि ये बहुत ही उसके उपर पकड़ बना लेता है कठल को पिरकोट हो जाता है और इससे बिल्कुल मसालेदार सबजी का फ्लेवर आएगा आपको लगेगा कि आप कठल की सबजी मसाले वाली स सुखी सब्जी है उस तरह से यह बन के तयार होगा इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे नमक भी डालेंगे यहीं पर इसे स्टेज में हैं नमक हम पहले भी हल्दी नमक एक एट किये थे इसलिए इस टाम हम नमक थोड़ा कम ही डालेंगे आपका जितना कठल वह इस साप से न नमक पहुत जाए इससे अचार के सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है चार को अच्छे से मिक्स करके पूरा चारो तरब से अगर आपके पास धूप इससे मैं दिख रही हो धूप का मौसम हो तो इसको धूप में दो से तीन दिन रख ले अधर वाइस नहीं है तो फिर आप इसको काच के जार में बिल्कुल भर के एर टाइट बंद करके डिब्वे को रख ले हो उसमें एक से दो चमत सिर्का अट कर ले तो बिना धूप के भी अचार आपका खराब नहीं होगा अगर धूप है तो आप बिना सिर्के के भी इसको रख सकते हैं दो से तीन दिन तक इसको ध अचार में फिल कर लीजे तो यह आचार आपका दो से तीन साल तक नहीं खराब होगा हमारे पास तो अभी दो साल पुराना भी अचार रखा हुआ है कठल का अचार एक बार बना लें फिर कोईबी सबजी ना हो किसी भी चीज़ कोई गेसट आए उसके लिए जट पट ये आपका अचार बहुत ही काम आजाता है इसको बस इसमें एकी चीज आपको ध्यान रखना है कि कठल को पानी में नहीं उबालना है उसको हम स्टीम ही करेंगे और स्टीम करने के बाद उसके अंदर जितनी भी नमी है उसको सुखा लेना है और इसमें हींग हम तेल के अंदर डाले थे उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा हींगा आ रहा है आप एक बार इस तरह से अचार बना लेंगे तो हमेशा ऐसे ही बनाना चाहेंगे आपको हमारी रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो रेसिपी को लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और हमारा तरह तरह के अचार और रेसिपी का आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो उसके लिए आपको बेल आइकन अन करना होगा से जरूर रान कर लीज़ेगा हमारी चैनल पे आपको बहुत सारी अच्छे अचार की रेसिपी मिलेगी आप एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो हमेशा आपको नई नई रेसिपी देखने को मिलेगी और आप उसको बनाने पे बिल्कुल परफेक्ट बन के तियार होगी आपका कठल काचार कैसा बना बना के जरूर बताईएगा हमको कमेंट में और कैसा इसको बनाने में आपको कोई भी मुश्किल हो तो आप कमेंट के थूर हमसे पूछ सकते हैं हम आपको जरूर जवाब देंगे उसका अब देखिए हमारा ये कठल काचार पूरी तरह से तयार हो गया है अब इसको हम एक से दो दिन धूप में रखने के बाद इसको कौच के कंटेनर में स्टोर कर लेंगे और अगर आपके हाँ धूप नहीं हो तो आप इसमें दो चमच इसी टाइम में सिरका अट कीजिए और सिरका अट करके कंटेनर में स्टोर कर लीजिए देखिए कितना परफेक्ट आचार हमारा बन के तयार हो गया है आप एक बार ये लाजबाब अचार बना लेंगे तो बार-बार ऐसे ही बनाना चाहेंगे और आपके घर में जो कभी अचार नहीं खाता होगा वो भी इसको बहुत ही स्वाद से और टेस्ट से खाएगा हमारे हाँ तो ये अचार बहुत पसंद है लोगों को रेसिपी पसंद आई हो तो इसे सेर भी कीचेगा थैंक यू फो वाचिंग